तो दोस्तों आज की video बहुत ही काम के होने वाला है उन लोगों के लिए जिनकी YouTube보डियो Chinese जो पुरानी विऊratos नहीं है यह फिर पुरानी विडेयो फे विडेयो आएं यह थोड़े विव आकर रुख आये हैं बताने वाला हूँ बस आपको वीडियो को लास तक दिखना होगा और बहुत ही काम की नॉलेज आपको देने वाला हूँ आपने जब चैनल स्टार्ट में बनाया था तो उसके लास्ट के जो पिछले एक साल होता उसमें आप सिर्फ सीख रहे होते हो और जब आप पूरी तरीके सीख जाते हो यूट्यूब के बारे में अच्छी थमडल बनाने के बारे में टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन के अच जितनी आपको आती होती फिल्च एक डिवे पनी आ चेलारंते जाते हो आने वाले समय कोयोंगी तो आपके थमJल टी न बनी हों क्योंकि पुराने जिश्फप्पर परता है क्योंगि हो होगा इस बात कि मैं गारेंटी ले सकता हूं क्योंकि हर एक यूट्यूबर समय के साथ सीखता है चाहे आप हो चाहे मैं हूं मेरे साथ भी बहुत सी गलतिया हूं यह मेरी भी बहुत सी वीडियो जिनमें विल्कुल जीरो वियू या पर पांच शे वियू भी आये हुए हैं त भी ब्राउस फीचर से आता है तो आप दोबारा से सच रिजर्ट पर ले जाने के लिए आपको करना क्या होगा दो तरीके आपको अपनाने होंगे सबसे पहला आप आपको टाइटल भी अच्छे से लिखना आता है डिसक्रफशन में लिखना आता है आपको पुरानी वीड आपने कोई पुरानी वीडियो बनाई है कि काइन मास्टर से एडिटिंग कैसे करें और आपको यह लिख देना है और डिसक्रफशन में देख लेना है कि आपने जो पहले किया तो आपको इतनी नौलेज नहीं होगी तो आप डिसक्रफशन में आपको अच्छे से पूरा ल अच्छे से कर देना है जो नौलेज अभी आपके पास है उस नौलेज के यूज करके पुरानी वीडियो को सुधा रही है क्योंकि कोई भी गलती हो चुक्छी है तो आप आपको सुधा सकते हो और बेटर बना सकते हो तो एस यो कर दीजिए उसके पर टैक्स जो होते हैं उ कोई बंदा अगर आपकी उस टाइटल को सर्च करता है तो यूट्यूब को लगेगा कि यह वीडियो अभी नई आई हुई है तो आपकी वीडियो को वहां पर दिखाएगा आपकी वीडियो वहां पर सर्च रिजर्ड में SEO के वज़े से आएगी अब आपको बात करते हैं ब्राउज फीचर में किसी ने आपकी वीडियो को सर्च नहीं किया है पर वह आपकी थम्नेल को देखता है और अगर आपकी थम्नेल अट्रेक्टिव होती है तो आपकी वीडियो को क्लिक करके जरूर देखता है तो आपको वहां पर थम्नेल चेंज करनी है थम्नेल वाली ब बनाईए और उसमें आपको बिल्कुल नया expression देना है नया font लिकना है बिल्कुल नया title और बिल्कुल आपको अच्छी सी professional thumbnail बनानी है जैसा कि आप अभी present time में बनाते हो आपको बिल्कुल professional thumbnail बना कि उसमें catchy thumbnail बनाईए कुछ थोड़ा बहुत आप clickbait कर दीजे legal clickbait यह होता है दोस्तों आप वो करोगे तो बिल्कुल सही है वहाँ पर कुछ अलग दिखाईए कि कौन से एप से आप professional reading कर सकते हो question mark दे दो कुछ भी ऐसा दिखा दो जिसमें आपको clickbait thumbnail हो लोग उस पर touch करें अब आपके thumbnail भी super हो चुकी है SEO भी super हो चुका है professional level पर आपकी वीडियो हो चुकी है अब जैसे ही आप publish करोगे तो वहाँ पर यूट्यूब भी उस सर्चीजर पर आपकी वीडियो को डालेगा वहाँ सी भी वहाँ स्टार्ट हो जाएंगा आपका एक्सोर्स खुल गया दूसरा आपकी thumbnail कैची है तो जित आप ही देते हैं SEO पर पहले उतना ध्यान नहीं देते थे जितना भी देते हैं तो हम आप पुछली वीडियो से दीजिए गो करा थे वीडियो को पता ही नहीं यह कितने अच्छी तो आपकी वीडियो nahin देखहिएगा इसी वाजए से प्राणी वीडियो इतना करो खकें तबस आपको इतना से दो-तिन प्रोसेस करना है और फिर आपको खुत देखना है कि वहाँ पर कितना व्यू आ रहा है अगर आपके वीडियो के अंदर क्वाल्टी अच्छी होगी तो खुद आपकी वीडियो चल पड़ेगी और वह रैंक भी हो सकती है दोस्तों तो अब आपको बताई है कि यह जो मैंने आपको मैठेड बताया जो तरीका बताया वह आपको कितना समन में आया और क्या आपको कोई डाउट हो तो आपको कमेंट करके फीडबैक दे सकते हो और यह एक बात जरू ट्राइब कीजिए का फिर आपको खोदी लगेगा कि यह वीडियो में जो मैंने आपको बताया हो रियल में काम करता है तो दोस्तों आज की वीडियो इतने ही ता थैंक्स वोजिंग फ्रेंड जय ही जय भारत